हाय एवरीवन, दही बड़े या दही भल्ले तो आपने बहुत खाए होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, नए और आसान वाले दही बड़े की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं। नवरात्रि व्रत में आप इसे बना करके रख लीजिए, दो से तीन दिन तक आप इन्हें इंजॉय कर सकते हैं, यानी फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप सामक के चावल लिए हैं। इसे सामा राइस भी कहते हैं। आपके यहाँ पर इन्हें क्या बोलते हैं मुझे ज़रूर बताना। और इसके साथ दो चम्मच sabudana लिया है। sabudana आप छोटा या बड़ा या मीडियम कोई भी ले सकते हैं। अब हम इन्हें एक बार अच्छे से धोकर और पानी में भिगो करके रख देंगे तकरीबन तीन से चार घंटे के लिए। अगर आपको जल्दी है तो आप इन्हें गर्म पानी में भी भिगो कर रख सकते हैं दो घंटे के लिए। अब हम यहाँ पर इसके लिए फटाफट से चटनी बना लेते हैं। तो आज मैं यहाँ पर सबसे पहले इमली और खजूर की चटनी बना रही हूँ। इमली और खजूर की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये 250 ग्राम खजूर ले लिए हैं। इसमें बीज नहीं है। इसको हम पहले पानी से एक बार धो लेंगे और फिर इसमें गर्म पानी डालकर इन्हें दो घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाएंगे। इसी तरह से मैंने यहाँ पर ये 100 ग्राम इमली ले ली है। इसमें भी बीज नहीं है। इसको भी हम एक बार पहले पानी से धो लेंगे और फिर इसमें भी गर्म पानी डालकर दो घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। और ये देखिए, जब दोनों ही चीज़ें बढ़िया से फूल गई हैं तो मैंने ग्राइंडर जार में सबसे पहले खजूर डाल दिए हैं और फिर ये इमली भी डाल देंगे और इनको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, इनका पेस्ट तैयार हो गया है। अब कढ़ाई के ऊपर छन्नी रख देंगे और इन्हें छान लेंगे इस तरीके से। इसमें जो भी रेशे हैं वो निकाल देंगे और अब इसमें हम पानी डाल देंगे। तकरीबन एक लीटर के करीब मैंने पानी डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे गैस पर रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इसे बीच बीच में इस तरीके से चला लेंगे। इसके ऊपर ये स्कम या झाग सी आ जाएगी तो हम इसे हटा देंगे। और अब इसमें मीठे के लिए मैं यहाँ पर 150 ग्राम गुड़ डाल रही हूँ। कप से नापेंगे तो तकरीबन एक कप है। आप चाहें तो इसकी जगह पर चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच degi mirch powder, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच सूखा अदरक का पाउडर डाल रही हूँ। अगर आप इसमें से कोई भी चीज़ व्रत में नहीं खाते हैं तो आप उसे स्किप कर दीजिए, यानी ना डालें। इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है और अब इसमें दो बड़े चम्मच तरबूज के बीज डाल रही हूँ और साथ ही दो बड़े चम्मच इसमें काजू डाल देंगे, जिसे हमने हल्का सा दरदरा सा कूटा हुआ है। दो चम्मच इसमें किशमिश डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए हमने इसे अच्छे से पका लिया है। इसका कलर भी डार्क हो गया है और ये थोड़ी सी गाढ़ी भी हो चुकी है और ठंडी होने के बाद और गाढ़ी हो जाती है। तो बस इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इसे पहले रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसे किसी भी एयर टाइट बॉक्स में डालकर आप इसे छः से आठ महीने तक फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं। जितनी चटनी आपको चाहिए छोटी डिब्बी में डालकर आप इसे फ्रिज में रखें और बाकी की बची हुई चटनी को आप फ्रीज़र में स्टोर करके रख लीजिए। और अब हम जल्दी से धनिया पुदीना की चटनी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कप हरा धनिया ले लिया है। साथ ही मैं इसमें एक चौथाई कप पुदीना के पत्ते डाल देंगे, तीन हरी मिर्च डाल देंगे, या फिर अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं।
और इसमें एक कच्ची अम्बी को इस तरीके से काट कर डाल देंगे। जो इसका बीज है उसे हम डिस्कार्ड कर देंगे। अब इसमें सेंधा नमक डाल देंगे थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग और साथ ही थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े डाल देंगे। और अब इन सबको ग्राइंड कर लेंगे। और लीजिए, हमारी बहुत ही टेस्टी व्रत वाली चटनी बनकर के तैयार है। ये बहुत चटपटी है और इन सभी चटनी को आप पूरे नौ दिन तक फ्रिज में रखकर स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी और पूरे नवरात्रि आप इनको आराम से इंजॉय कर सकते हैं, चाहे तो नाश्ते में खाइए या फिर किसी भी Snacks के साथ खा सकते हैं। ये देखिए, sabudana और सामक के चावल अच्छे से फूल गए हैं। मैंने इनका एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है और अब हम इन्हें ग्राइंडर जार में डाल देंगे। इसके साथ इसमें एक हरी मिर्च डाल दूंगी और साथ ही थोड़ा सा सेंधा नमक डाल देंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और इन सब का एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए, हमने इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लिया है और, और इस पेस्ट को हम इस पैन में निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने दो आलू ले लिए हैं जिन्हें हमने उबाल कर और कद्दूकस कर लिया है, इसी में ही डाल देंगे। और अब इस पैन को गैस पर रखेंगे, गैस का फ्लेम लो रखेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते हुए पका लेंगे। इसमें एक बड़ा चम्मच oil डाल देंगे। आप यहाँ पर oil या घी किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए, मुश्किल से तीन से चार मिनट लगे हैं। ये जो मिक्सचर है पूरा एक डो की तरह तैयार हो गया है, यानी अच्छे से पक चुका है। तो बस अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे यहाँ पर इस मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे। जब ये मिक्सचर थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो मैं इसमें यहाँ पर थोड़ा हरा धनिया डाल दूंगी बारीक कटा हुआ, और हाथ पर थोड़ा सा oil लगाकर इसे मिक्स कर देंगे। ये देखिए, जो मिक्सचर है काफ़ी पतला है, स्टिकी सा है, हाथ पर चिपक रहा है। तो इसी तरीके का ये मिक्सचर होना चाहिए। अगर थोड़ा सा हार्ड होगा या डो की तरह होगा ना, तो जब आप दही बड़े बनाएंगे तो वो भी थोड़े हार्ड बन सकते हैं। उसको आपको ज़्यादा देर तक गर्म पानी में भिगोना पड़ेगा। तो बस आप इस बात का ध्यान रखें कि जो मिक्सचर है आपको ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा सा स्टिकी सा ही रखना है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा एक से दो पिंच बेकिंग सोडा डाल सकते हैं अगर आप व्रत में खाते हैं तो, पर मैंने यहाँ पर इसमें नहीं डाला है। अब मैं हाथ पर थोड़ा सा पानी लगाऊंगी ताकि ये हाथ में चिपके ना, और इसमें से थोड़ा सा पोर्शन इस तरीके से ले करके इसे हाथ के बीच हल्का सा रोल करेंगे, इस तरीके से इसकी बॉल बना लेंगे। देखिए, हमने यहाँ पर इस मिक्सचर से सारे बड़े बना करके तैयार कर लिए हैं। और यहाँ हमने oil पहले ही गर्म करने रख दिया था। oil जो है वो मध्यम गर्म होना चाहिए। इसमें एक एक करके ये बड़े डाल देंगे और एक साथ आप सारे ना डालें, कुछ सेकंड्स का गैप रखें क्योंकि वरना ये आपस में चिपक जाएंगे। और एक टाइम में हम थोड़े ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और जब ये नीचे से हल्के से सीख गए हैं तो हम इन्हें पलट देंगे और इस तरीके से उलटते पलटते हुए हम इन्हें तब तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक कि इनके ऊपर सब तरफ बढ़िया सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता। और ये देखिए, इनके ऊपर बढ़िया सा कलर आ चुका है। तो बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे। आप चाहें तो इन्हें ऐसे ही खा सकते हैं चटनी के साथ, ये इस टाइम भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। पर आज हम इसके दही बड़े बनाने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर मिक्सिंग बोल में थोड़ा सा गुनगुना पानी ले लिया है, इसमें ये दही भल्ले डाल देंगे। और अभी आप देखेंगे कि ये ऊपर फ्लोट कर रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे ये हैवी हो जाएंगे या पानी एब्जॉर्ब कर लेंगे तो ये नीचे की तरफ बैठ जाएंगे। अब मैंने यहाँ पर ये गाढ़ा दही ले लिया है, इसको अच्छे से फेंट लेंगे इस तरीके से। और ये देखिए, जब ये दही बड़े अच्छे से फूल गए हैं, इसमें इन्होंने पानी काफ़ी सारा एब्जॉर्ब कर लिया है, ये नीचे जाके बैठ गए हैं। तब हम इसमें से एक एक दही बड़ा लेंगे और इसे हल्के हाथों से निचोड़ लेंगे। बहुत ज़्यादा टाइटली नहीं निचोड़ेंगे क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट हैं। अब इसके ऊपर थोड़ा सा गाढ़ा दही डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे ये इमली और खजूर की चटनी। लग रहे हैं ना कितने टेम्पटिंग, बहुत टेस्टी हैं फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब। और आपको जितने बड़े खाने हों उतनों को ही आप गर्म पानी में भिगोएं, बाकी के बड़ों को आप फ्रिज में रख दें स्टोर करके किसी भी एयर टाइट बॉक्स में। आप पूरे नवरात्रे इनको आराम से खा सकते हैं। और जब भी आपका दिल करे बस उन्हें गर्म पानी में भिगोएं और इस तरीके की चाट बना लें। और मैंने इसे गार्निश कर दिया है थोड़ी सी धनिया पुदीना की चटनी और साथ ही धनिया के पत्ते और भुना हुआ जीरे का पाउडर, साथ ही डाला है थोड़ा सा degi mirch powder और अनार के दाने। जो भी चीज़ इसमें से आप व्रत में नहीं खाते हैं आप उसे स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स लीजिए, ये vrat wale dahi bade बन करके तैयार हैं, बहुत ही टेस्टी हैं। ये मैं आपको काट कर दिखा रही हूँ, ये देखिए है ना अंदर से एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी। इस बार इस व्रत में ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत पसंद आने वाले हैं सबको। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.